नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज मेरे साथ में है अशोक जी और ये चला रहे हैं रेनो की ट्राइबर आर मॉडल। और आज हम लेके चलेंगे एक mileagetest पर और आपको दिखाएंगे पूरी जर्नी। तो आप रेडी हैं? और हम सिटी और हाईवे दोनों ही कंडीशंस में गाड़ी चलाने वाले हैं और हमारा टारगेट रहेगा कि हम गाड़ी को लगभग 60 से 70 किलोमीटर चलाया जाए।
तो स्वागत है हमारे YouTube चैनल SKILLGARAGES में। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से इसे Subscribe कर लें। तो चलिए बिना समय गंवाए चलते हैं वीडियो की तरफ।
फ्यूल टॉप अप करने से पहले हम स्पीडोमीटर को देख लेते हैं। यह कार अभी तक 12,078 किलोमीटर तक चल चुकी है और आपके सामने हम इसे एक बार रीसेट करेंगे और फ्यूल इकोनॉमी का ऑप्शंस भी यहाँ अवेलेबल है और हम इसको ज़ीरो करके देखेंगे और फिर mileage देखेंगे कि कितना निकल के आता है। mileagetest करने से पहले कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी होगी। फ्यूल टैंक को ऑटो कट पर हमें फुल कराना होगा और उसके बाद सेम पंप सेम nozzle पर वापस आएंगे, फिर से हम इसको ऑटो कट करवाएंगे। टायर का प्रेशर हमें देखना होगा, सभी टायरों में प्रेशर एज पर रिकमेंडेशन होना चाहिए। मीटर को रीसेट करना ना भूलें। तो ये देखिए पेट्रोल पंप पर हम गाड़ी लेकर आ गए हैं। कोशिश करेंगे कि आज 60 से 70 किलोमीटर तक गाड़ी चलाई जाए और वापस सेम पंप और सेम nozzle पर वापस आया जाए। तो चलिए, हमें अपना पेट्रोल पंप मिल चुका है और हम इसका आज realtime mileage जांचेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं गाड़ी में फ्यूल अप होना स्टार्ट हो रहा है, जीरो से स्टार्ट कर दिया गया है। मैं वीडियो को थोड़ा सा स्पीड अप कर देता हूँ क्योंकि वीडियो ऑलरेडी थोड़ी लेंदी होने वाली है। आज का पेट्रोल का प्राइस जयपुर में एक सौ आठ रुपये अस्सी पैसे है और फ्यूल अप हम सीतापुरा से करवा रहे हैं और सीतापुरा के आसपास ही हम सिटी और हाईवे पर mileage डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस में चेक करने वाले हैं। यहाँ आप देख सकते हैं लगभग साढ़े सैंतीस लीटर के आसपास फ्यूल आया है। लगभग चार हज़ार इक्यासी रुपये का फ्यूल हमने गाड़ी में डलाया है और अब यह ऑटो कट हो चुका है और पेट्रोल ऊपर तक आ गया है। देख लेते हैं कितना पेट्रोल, मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑटो कट के ऊपर ऊपर तक फ्यूल आ चुका है। अब हम गाड़ी में बैठ जाते हैं और गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। गाड़ी में पुश स्टार्ट बटन का ऑप्शन है। पूरे टाइम इस टेस्ट के दौरान हम एसी को ऑन रखेंगे। एक बार हम गाड़ी को साइड में लगाकर मीटर को देखते हैं। आज का यह टेस्ट हम हाईवे और सिटी दोनों एरिया में करने वाले हैं। पहले हम सिटी की तरफ चलेंगे, देखेंगे कि वहाँ क्या mileage आता है और फिर हाईवे की तरफ चलेंगे और फिर वापस से सेम पेट्रोल पंप पे और सेम nozzle पे आके एवरेज चेक करेंगे। अब हम हमारे Cluster Meter को देखते हैं। अभी हमारी गाड़ी 12,080 किलोमीटर चल चुकी है। जब हमने हमारी जर्नी स्टार्ट की थी तो 12,078 किलोमीटर थी। अभी 2 किलोमीटर हम फ्यूल पंप तक आने में लग गए हैं। अब हम इसको रीसेट करेंगे, mileage को रीसेट करेंगे।
नॉब के द्वारा हम mileage को रीसेट करेंगे। देखिए यह ब्लैंक हो गया है। अब स्टार्ट करते हैं आज की जर्नी। अब आप देख सकते हैं जर्नी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। ज़्यादातर मैं आपको टाइम लैप्स के थ्रू ही दिखाने की कोशिश करूंगा। उसका रीज़न है कि यह वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। चलिए अब कुछ किलोमीटर चलने के बाद शुरुआत में हमें कैसा रेस्पॉन्स देखने को मिलता है। आज हम मैक्सिमम फ्यूल एफिशिएंसी अचीव करने की कोशिश करेंगे एसी मोड चलाने के बाद। और आज गाड़ी अशोक जी स्वयं चला रहे हैं और आई होप आज इन्हें एक नया एक्सपीरियंस मिलेगा। आज की इस जर्नी में हम 80 से 90 की स्पीड रखने वाले हैं। सिटी एरिया में स्लो ही चलेंगे और हाईवे पर जाकर स्पीड बढ़ा। अब कुछ किलोमीटर चलने के बाद मैं आपको दिखा देता हूं कैसा रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। अभी क्लस्टर मीटर में देख रहे हैं तो 15.6 का एवरेज यहाँ पर दिखा रहा है। 28 किलोमीटर हमारी गाड़ी चली है और यह जर्नी हमने लगभग 25 मिनट में कवर की है। उम्मीद है हमारा ये शॉर्ट्स आपको पसंद आ रहे होंगे। लगभग यहाँ पर हम 82 की स्पीड गाड़ी की रख रहे हैं और अब बारी आ गई है हाईवे की। हाईवे की तरफ कभी भी बहुत ज़्यादा स्पीड ना रखें क्योंकि ये खाली रोड आपको अट्रैक्ट ज़रूर करती है, बट सेफ्टी ड्राइव भी उतनी ही ज़रूरी है। टाइम लैप्स को एंजॉय कीजिए। मिलते हैं थोड़ी देर बाद। अब हाईवे पर कुछ किलोमीटर चलने के बाद मैं आपको रेस्पॉन्स दिखा देता हूं कि कैसा रेस्पॉन्स हमें मिल रहा है। क्लस्टर में देखने पर हमारी कुल गाड़ी 12,131 किलोमीटर चल चुकी है, यानी कि लगभग 51 किलोमीटर हम चल चुके हैं और इसमें हमें 19.0 का एवरेज अभी शो हो रहा है। और इस जर्नी में हमने जो एवरेज स्पीड रखी है वो 82 90 के आसपास की हमने एवरेज स्पीड मेंटेन की है। अब हम वापस से कुछ किलोमीटर और चलेंगे और दोस्तों मैं आपको बता दूं इस गाड़ी की जो एक्सपेक्टेशंस मैं लेके चल रहा हूं वो है 18 से 19 की, और मैंने काफ़ी सारे लोगों से सुना है कि उन्हें 13-14 की mileage अचीव हो रही है। तो मैं आज अशोक जी के साथ इसी क्लियरिटी को लेने आया हूं और लगभग एक घंटा हमें इस टेस्ट को स्टार्ट करे हुए हो गया है। मैंने हर एंगल से कोशिश की है कि मैं आपको दिखा दूं कि किन किन कंडीशंस में हमने गाड़ी को ड्राइव की है और कैसा mileage हम लोग अचीव कर रहे हैं। अब मैं आपको एक बार स्पीडोमीटर भी दिखा रहा हूं कि हमने हम कितनी स्पीड लेके चल रहे हैं और अब हम वापस सिटी एरिया की ओर जा रहे हैं और वहां जाकर एक बार फिर से फ्यूल पंप पर जाकर ओडोमीटर रीडिंग देखेंगे और देखेंगे कितना mileage हमें अचीव हो रहा है। वापस से फ्यूल का ऑटो कट करवाएंगे और कैलकुलेट करेंगे कि कितना एवरेज हमें मिला है।
तो दोस्तों आज की ये जर्नी लगभग पूरी होने वाली है और वापस से हम फ्यूल पंप पर आ गए हैं। कोशिश करेंगे सेम nozzle से ही हम ऑटो कट करवाएं। तो देखते हैं क्लस्टर मीटर में तो हम 12,146 किलोमीटर की जर्नी पूरी कर चुके हैं। लगभग 66 किलोमीटर हम चले हैं और माइलेज हमें 17.5 का शो हो रहा है। पेट्रोल का एक बार भी अभी तक गिरा नहीं है। चलिए देखते हैं पेट्रोल पंप के अंदर। चलिए चलते हैं पेट्रोल पंप के अंदर। रिफिल का टाइम आ चुका है और देखते हैं ओवरऑल कैसा रिस्पॉन्स मिलता है। ऑटो कट सेट किया हुआ है और देख लेते हैं टोटल कितना लीटर फ्यूल और आया है। तो दोस्तों ये हमने ऑटो कट करवाया है और 3.02 लीटर फ्यूल आया है तीन सौ सत्ताईस रुपये का। और अब हम इसको मैनुअली भी कैलकुलेट करेंगे।
चलिए दोस्तों, अब आपको कैलकुलेट करके बताते हैं कि ओवरऑल क्या एफिशिएंसी निकल कर आई है। टोटल किलोमीटर हमारा 66 है और अभी जो टॉपअप हमने फ्यूल का किया है वो 3.02 लीटर किया है। तो इसको डिवाइड किया तो 21 का एवरेज हमारा निकल के आ रहा है। तो ये हमारी मैक्सिमम एफिशिएंसी है जो हमने निकाली है। अगर हम लोग क्लस्टर मीटर के हिसाब से देखें तो 18 टू 19 का माइलेज हमें मिलता है और अगर हम मैनुअली कैलकुलेट करते हैं तो हमें 21 का मैक्सिमम माइलेज मिला है।
तो दोस्तों कहना चाहूँगा काफ़ी अच्छी माइलेज निकल कर आई है और अशोक जी भी आज बहुत खुश हैं, तो हमारे साथ बने रहें।
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.